नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त अमित एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सभी के बीच में economics के टॉप थर्टी क्वेश्चंस के साथ, जो आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के सेशन की शुरुआत कर देते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित टॉप थर्टी क्वेश्चन आज के इस वीडियो में मैं आपको कराने वाला हूं। हालांकि इसकी एक पहले वीडियो में मैंने आपको टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस करा दिए हैं, अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दी जाएगी, तो वहां से जाकर भी आप टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस देख सकते हैं। तो चलिए फिलहाल आज के सेशन की शुरुआत कर देते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है आपका, भारत में सबसे अधिक संपत्ति वाला राज्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। भारत में यदि बात करते हैं सबसे ज़्यादा संपत्ति वाले राज्य की, तो उसमें महाराष्ट्र जो है पहले स्थान पर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत का कितना प्रतिशत आबादी कृषि उद्योग पर निर्भर है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सेवेंटी परसेंट। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, जीडीपी के आधार पर भारत का स्थान कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। जीडीपी की बात करते हैं तो विश्व में भारत पांचवें स्थान पर आता है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, जीडीपी पर कैपिटा के आधार पर सबसे पहले स्थान पर कौन सा देश है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अमेरिका जो है जीडीपी पर कैपिटा के आधार पर विश्व में प्रथम स्थान पर है। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में उच्चतम मानव विकास सूचकांक किस राज्य में है? आपको बताना है कि जो ह्यूमन आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में उच्चतम मानव विकास सूचकांक किस राज्य में है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केरल राज्य में मानव विकास सूचकांक भारत में उच्चतम है। तो बी ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या वृद्धि से आर्थिक विकास की गति क्या होगी? आपको वो बताना है कि यदि जनसंख्या में वृद्धि होती है तो आर्थिक विकास की गति जो है वो कैसी होती है। तो इसका सही ऑप्शन होगा सी ऑप्शन, जब जनसंख्या में वृद्धि होती है तो देश की जो आर्थिक विकास की गति है वो धीमे पड़ जाती है। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मानव विकास सूचकांक में भारत को 132वां स्थान मिला है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, पहला मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री ने तैयार किया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी महबूब उल हक ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में प्राथमिक क्षेत्र किसे कहा जाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, कृषि क्षेत्र को प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन भारत सरकार का केंद्रीय बैंक है? इसका सही जवाब होगा option number B, Reserve Bank of India जो है वो भारत सरकार का एक केंद्रीय बैंक है। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे मूव कर जाते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री जो है राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष होता है। तो ए ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधी नियमों को निर्धारित करने वाली संस्था कौन सी है? यानी कि आपको उस संस्था के बारे में बताना है जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार संबंधी नियमों को निर्धारित करता है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विश्व बैंक इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, 15 मार्च 1950 को भारत में योजना आयोग का गठन किया गया। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में वित्तीय वर्ष कहा जाता है, यानी कि भारत में कब से कब तक जो है वित्तीय वर्ष कहा जाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, 1 अप्रैल से 31 मार्च तक का जो की जो अवधि होती है उसको वित्तीय वर्ष कहा जाता है। तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, लीची का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, भारत जो है विश्व में लीची उत्पादन की बात करते हैं तो उसमें प्रथम स्थान पर आता है। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना के लिए सर्वमान्य प्रमाणिक संस्था कौन सी है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, केंद्रीय सांख्यिकी जो संगठन है वो भारत में राष्ट्रीय आय की गणना के लिए सर्वमान्य प्रमाणित संस्थान है। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य में कोयले की मात्रा सबसे अधिक है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, उड़ीसा राज्य में जो है कोयला सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। तो बी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आय समिति का गठन किस वर्ष किया गया था? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ उनचास में राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया था। तो बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र किसकी रचना है? तो इसका सही जवाब होगा अर्थशास्त्र चाणक्य या फिर कौटिल्य की रचना है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन एशिया का सबसे पुराना शेयर बाजार है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, एशिया का सबसे पुराना शेयर बाजार की बात करें तो वो मुंबई है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में सहकारिता आंदोलन का प्रारंभ कब किया गया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 1904 में भारत में सहकारिता आंदोलन प्रारंभ किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव कर जाते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, 15 मार्च को उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। तो बी ऑप्शन इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत के कौन से दो राज्य खनिज तेल के लिए अग्रणी? आपको भारत के ऐसे दो राज्यों के बारे में बताना है जिसमें खनिज तेल सर्वाधिक पाया जाता है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, असम और गुजरात। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में तेल और प्राकृतिक गैस निगम, जिसको हम शॉर्ट में ओएनजीसी कहते हैं, उसका हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, देहरादून। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, भारत में बड़ी इलायची का अधिकतम उत्पादन करने वाला देश। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में बड़ी इलायची का अधिकतम उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, सिक्किम जो है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, भारत में कौन सा राज्य काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, केरल जो है भारत में काली मिर्च उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। तो सी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान हैदराबाद में स्थित है। तो ए ऑप्शन इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्यों में किस राज्य में ज़्यादा चाय के बागान हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, असम इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसको कहा जाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मनमोहन सिंह को भारतीय अर्थव्यवस्था का उदारीकरण का अग्रदूत कहा जाता है। तो सी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रसन्न बेरोजगारी सामान्यतः दिखाई देती है। प्रच्छन्न का मतलब होता है छिपी हुई। तो यानी कि इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि भारत में छिपी हुई बेरोजगारी सामान्यतः किसमें दिखाई देती है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, कृषि में जो है छिपी हुई बेरोजगारी दिखाई देती है। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आज के अंतिम प्रश्न पे चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, राज्य स्तरीय मानव विकास रिपोर्ट जारी करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मध्य प्रदेश जो है राज्य स्तर पर मानव विकास सूचकांक जारी करने वाला प्रथम राज्य भारत का बना है। तो डी ऑप्शन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आपके सामने economics के टॉप थर्टी क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ ये सारे क्वेश्चन आपके आगामी कंपटीशन एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होंगे और आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दें और हाँ, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो का प्रॉपर नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिलहाल वीडियो कैसा लगा, आपके लिए लाए गए क्वेश्चन कैसे लगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिलहाल मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।